Success Mantra. We shape future.
Hello everyone, welcome you all in today's The Hindu news analysis. और आज के TheHindu news analysis में कल का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, यानी बीता हुआ कल का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आने वाले एक साल में इंडिया का फ्यूचर डिसाइड करेगा, इंडिया का फाइनेंशियल फ्यूचर डिसाइड करेगा, उसको भी देखेंगे। सो आई थॉट कि चलो आज की ही न्यूज़ में उसको ऐड कर देते हैं, कल की वीडियो नहीं आ पाई थी, but you might have just watching the, the Daily Hindu videos जो लाइव होता है, तो उससे तो थोड़ा आइडिया लग ही गया होगा। बट अगर बात आती है जहाँ पर एक पीपीटी फॉर्मेट में या फिर नोट्स के फॉर्मेट में, तो वो हम इस वीडियो के थ्रू देख लेंगे। बट Budget पढ़ने से पहले एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना कि Budget पढ़ने से पहले आप EconomicSurvey जरूर पढ़ रहे हो। EconomicSurvey पढ़ना नहीं है पूरा, वो आपके लिए नहीं है, ठीक है। जो हमारे एग्जाम का इंटेंशन है वो EconomicSurvey को पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके बारे में क्या-क्या चीज़ें हैं उनको पढ़ना इंपॉर्टेंट है। जो I guess कि वो पीपीटीज और पेजेस और इमेजेस से ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। इवन निर्मला सीतारमन मैडम भी मतलब वैसे ही कुछ ना कुछ करती हैं। और Budget का डिबेट देख रहे होगे, उस पर एक मीम भी बड़ा अच्छा वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने कहा कि the old political vehicles will be out, तो गलती से स्लिप हो गया, और स्लिप या है ये इंटेंशनल है, ये तो निर्मला मैम ही जाने। चलिए हमारा पहला टॉपिक है Adani crash stalls parliament opposition seeks JPC probe. देखो ये चीज आजकल न्यूज में बहुत चल रही है, जो लोग स्टॉक ट्रेडिंग्स करते हैं उन्हें पता चल रहा होगा कि भाई अडानी का शेयर ही गिरते जा रहा है। और प्रॉब्लम है ट्रेडिंग्स का कुछ कुछ एस्पेक्ट जो यहाँ पर गलत पाया गया, और वो चीज़ है उसी पे पार्लियामेंट ने कहा, इवन प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने भी इस चीज़ को कही कि एसबीआई और एलआईसी से रिलेटेड यहाँ पे जो भी इन्फॉर्मेशन है उसको हम डिस्कस करेंगे, और या तो एक जेपीसी बनाओ या फिर इन्होंने कहा कि एक सुप्रीम कोर्ट में एक कमेटी बनाओ, वो इसको जांच करेगी कि क्या ये सही है एलिगेशन, ये कैसा है। जेपीसी होता है बेसिकली ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी। तो क्या-क्या होता है जेपीसी, क्या होता है आर्टिकल 105, तो इसको थोड़ा सा देखेंगे। इसमें no bar on contesting two seats in one poll. Supreme court का एक बड़ा अच्छा जजमेंट आया कल, लोगों ने tend, people tend to ignore कि हाँ ये तो छोटी सी जजमेंट है, बट ये छोटी सी जजमेंट आपके एग्जाम के लिए बड़ी साबित हो सकती है, because इस जजमेंट में अश्विनी कुमार उपाध्याय जी थे जो मतलब करते रहते हैं इस टाइप की चीज़ें, और इसमें बेसिकली यही चीज़ कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा अगर ओवरऑल जाने, बाकी आगे हम पढ़ेंगे कि क्या होता है, कि दो सीट पे एक पर्सन जो है वो इलेक्शन लड़ सकता है। इवन हमारे प्राइम मिनिस्टर जो है NarendraModi वो भी लड़े थे और उसे एक सीट छोड़नी पड़ती है। वेदर ये दो सीट पर लड़ना ठीक है नहीं है, इलेक्शन एक्सपेंसेस है, दस तरह की बातें हैं, आरपी एक्ट है which is the representation of people's act originally 1951, उसके बारे में भी थोड़ी बहुत बात करेंगे, और क्या होता है इलेक्शन एक्सपेंसेस इसमें, तो इस बारे में भी थोड़ी बहुत हम चर्चा करेंगे। थर्ड इज कप्पन यूएपीए।
<clears throat> लगभग लगभग 28 हफ्तों बाद सिद्दीक कप्पन को रिलीज किया गया। It is a rough estimate, बाकी एक बार देखना होगा कि कितने दिन थे टोटल। तो सिद्दीक कप्पन को रिलीज किया गया। He was journalist from Kerala जो कि Hathras gang rape and murder को कवर करने आए थे <clears throat> यू यूपी में, और उनके ऊपर अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के चार्जेस लगाए गए। तो चलिए उन पे जो चार्जेस लगे लगे, we have to consider here what exactly the UAPA is और क्या है यूएपीए का, यूएपीए का लकूना, जिस पे even justice Madan B Lokur ने भी बहुत बातें करी हैं कि यूएपीए गलत है, it is a black law, इसमें कुछ कंडीशंस खराब है और कहीं ना कहीं ये पीएमएलए के तरफ भी जाता है। ठीक है, PMLA is the prevention money laundering act. Third हमारे पास topic fourth, anguish in AP over the budget aid to the upper Bandra Bhadra project. देखेंगे अपर भद्रा प्रोजेक्ट क्या होता है और कब स्टार्ट हुआ था upper Bhadra project. Second last topic है putting budget 2023 into the perspective. ये है 2023 का Budget, तो इसको हम पहले देखेंगे, बाकी इन सब चीजों पे फोकस करेंगे। तो देखो, क्योंकि यहाँ तक आते आते ना आप बोर हो जाओगे, ठीक है, तो पहले Budget वाला पोर्शन कवर करेंगे और Budget वाला पोर्शन आई विल एक्सपेक्ट कि एक उसको ट्रिम करके भी मिल जाएगा आपको अलग से। तो एक होता है ना कि पूरी वीडियो ना देखनी पड़े तो एक अलग से वीडियो देख लो, वहाँ से देख लेना इसको। And the last is CITES database reveals the sanders smuggling. ये जो आप लोगों ने एक मूवी देखी होगी पुष्पा, है ना, उसमें बोलता है कि मतलब पुष्पा मैं झुकेगा नहीं साला, तो ये बोला जाता है, तो ये वहीं से है, चंदन की लकड़ी वाला स्मगलिंग, तो सही है। बट यहाँ पर आपको पुष्पा नहीं, यहाँ पर आपको साइट्स पढ़ना है, ठीक है, कि साइट्स क्या होता है। I hope कि यहाँ पर क्लियर होगा कि हमारे आगे का इंटेंशन क्या होने वाला है वीडियो का। फर्स्ट हमारा टॉपिक होगा budget and we will be covering that topic first. तो जल्दी से जंप करते हैं हम अपने Budget वाले स्लाइड पे, एंड हियर यू आर. एक minute, just wait for a while. बहुत लंबी पीपीटी है भाई साहब, 71 पेजेस की पीपीटी है, तो थोड़ा सा आई ऑल्सो नीड टाइम वहाँ तक पहुँचने के लिए। चलिए, putting budget into the perspective, 2023 का जो Budget आया उसको पर्सपेक्टिव में डाला गया। ये TheHindu में आर्टिकल है और आर्टिकल से I am honestly, I am being honest कि आपको आर्टिकल से यहाँ पे चीजें कम समझ में आएँगी, बहुत डाइल्यूटेड फॉर्म में समझ में आएँगी। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले you need to watch one video that is on the EconomicSurvey, EconomicSurvey. और इसके ऊपर अगर आपको फुल फ्लेजेड वीडियो देखना है तो आप 31 जैन और 1 फेब के नाम से एक वीडियो है वो देखना, और EconomicSurvey का ये वीडियो ट्रिम भी हो जाएगा तो आप वहाँ से भी देख सकते हो। EconomicSurvey बेसिकली पिछले साल का आता है, दैट इज द 2022 का EconomicSurvey होता है। और दूसरी बात जब हम करेंगे वो होती है Budget की, ठीक है। Budget होता है 2022 से 23 का। EconomicSurvey बताता है आपका पास्ट परफॉर्मेंस, ठीक है, कि आपने पिछले साल जो आपने Budget एलोकेट किया था उसमें आपका कैसा परफॉर्मेंस रहा।
ठीक है। और Budget जो है वो बताएगा आपका बही खाता कि आप साल भर कैसे क्या खर्चा करना, कहाँ से कर्ज लेने वाले हो, कहाँ कितना इन्वेस्ट करने वाले हो, एक एक रुपया का हिसाब देखेंगे कि कैसे किया जाता है और हमारे एग्जाम के परव्यू से भी उसको क्रॉस चेक करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात है, ये जो Budget वर्ड है ना, ये कहीं है ही नहीं। It is not an official word budget. Official word की बात करें तो आर्टिकल 112 जो होता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो बोलता है एक word, that is the annual financial statement. तो ये वर्ड याद रखना, Budget वर्ड कहीं नहीं है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बोला जाता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, कि एक साल का क्या आपका बही खाता, खर्चा, उम, कमाई, आमदनी, अठन्नी, खर्चा, रुपया कितना क्या होने वाला है वो बताता है। उसी को हम लोग कहते हैं Budget. तो Budget पेश हो गया। Budget पेश की निर्मला सीतारमन, सब्सटेंशियली कम देर लगा इनको पेश करने में इस बार, चौरासी मिनट I guess की लगा था या 87 मिनट ऐसी था, इनका सबसे कम था अभी तक का। और इस बार कोई सोया भी नहीं है ना। और एक आधा जो मीम बने भी वो इस पे बने कि मैडम ने गलती से ओल्ड पॉलिटिकल व्हीकल बोल दिया और बोलना था उनको ओल्ड जो आपके व्हीकल्स होते हैं पॉल्यूटिंग व्हीकल्स उनके बारे में। खैर चलिए, अच्छा इस बार का Budget है उसमें एक चीज़ याद रखना कि अमृत काल का Budget इसको बोला जा रहा है, अमृत काल। और इस बार का Budget में जो थीम है वो आपका रहा जी ट्वेंटी। यही थीम हमें EconomicSurvey में भी देखने के लिए मिला कि जी ट्वेंटी जो है एक मास्टर थीम बनाया गया इस बार हर चीज़ का। क्यों जी ट्वेंटी एक मास्टर थीम बनाया जा रहा है? क्योंकि जी ट्वेंटी जो है इस बार इंडिया होस्ट कर रहा है। India is hosting G twenty. G twenty एक सिस्टम पे चलता है जिसे हम कहते हैं ट्रोइका। ट्रोइका सिस्टम में बेसिकली जो था, जो है, जो होगा, है ना, था, है और होगा, ये तीनों मिलके काम करते हैं। पिछली बार कौन था? बाली, इंडोनेशिया, इस बार इंडिया, ब्राजील, फिर साउथ अफ्रीका। इस तरह से चलता है जी ट्वेंटी। आई होप कि यहाँ पे क्लियर हुआ कि हर जगह जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी क्यों आता होगा। कोई भी स्टेटमेंट उठा लो इस बार का, कोई भी पेज उठा लो, उसके ऊपर में ना एक लोगो लगा हुआ है ऐसे जी ट्वेंटी, ठीक है। और उसके नीचे कहीं कहीं पे ये भी लिखा रहता है वसुधैव कुटुंबकम, जो इस बार जी ट्वेंटी का थीम है कि वर्ल्ड इज our family, वसुधैव कुटुंबकम। तो आई होप कि यहाँ पर चीज़ें क्लियर होंगी, आधे से ज़्यादा चीज़ें क्लियर होंगी कि क्या-क्या होने वाला है। और अब हम पढ़ेंगे सबसे पहले Budget में एंटर होने से पहले वी विल अंडरस्टैंड कि एग्जैक्टली Budget पहली बार कब पेश किया गया और 1950 में नहीं किया गया था। इंडिपेंडेंट इंडिया का 1950 में किया गया था, I am completely agree, but ये जो Budget का कॉन्सेप्ट है ये किसके कारण से आया?
देखो, जो इंडियन Budget है वो पहली बार 160 साल पुराना 1860 में पेश किया गया था बाय स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट जिनका नाम है जेम्स विल्सन। जेम्स विल्सन ने, जो कि एक स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने पहला Budget पेश किया 1860 में। और इंडिपेंडेंस के बाद 26 नवंबर 1947 को पेश किया गया इंडिपेंडेंट इंडिया का पहला Budget. उस टाइम के FinanceMinister थे आर के शनमुखम चेट्टी। ये नाम याद रखना, इंडिपेंडेंट इंडिया और फर्स्ट Budget, ये दो बड़े कंट्रोवर्शियल टर्म्स हो सकते हैं अगर आपको एग्जाम में आता है कि फर्स्ट इंडियन Budget कब पेश किया गया था, तो 1860 में बाय जेम्स विल्सन, ठीक है। और फर्स्ट इंडिपेंडेंट इंडिया का Budget किसने पेश किया था, तो एम के आर के शनमुखम चेट्टी, 26 नवंबर 1947। इंटरेस्टिंगली 26 नवंबर को आप एक और नाम से जानते हैं, that is the law day, है ना, क्योंकि इस दिन कॉन्स्टिट्यूशन बनके तैयार हुआ था 1949 में, बट है ना 1949, 47 नहीं। अच्छा, प्रोफेसर, ये जो Budget का जो फादर कहा जाता है, ये the man behind the Budget was professor Prasanta Chandra Mahalanobis, यानी पीसी महालनोबिस। ये थोड़े इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो आपको याद रखने हैं। जो Budget का आइडिया दिया था वो दिया था पीसी महालनोबिस ने, तो इसको समअप करके आगे बढ़ते हैं जल्दी से। पहला Budget James Wilson, independent India का पहला जो Budget आर के शनमुखम चेट्टी, और पहला आपको Budget का आइडिया प्रशांत, अ, पीसी महालनोबिस, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, देखिए ये चीज आता है कि एक बड़ा इंटरेस्टिंग टर्म है। इस बार जब FinanceMinister Budget पेश कर रही थी निर्मला सीतारमन जी, तो Nirmala Sitharaman was the first women full time FinanceMinister to present the Budget. इन्होंने पिछली बार भी किया था, बट ये, ये नाम आता है कि full time women FinanceMinister जिसने Budget पेश किया वो निर्मला सीतारमन। सर ये फुल टाइम क्या होता है? फुल टाइम ये होता है कि आप, आपके पास केवल एक ही पोर्टफोलियो है, आपके पास बस फाइनेंस मिनिस्ट्री है और कुछ नहीं है, और आप केवल फाइनेंस मिनिस्ट्री को डेडिकेटेड हो। हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि प्राइम मिनिस्टर भी थे और आप फाइनेंस मिनिस्टर भी थे और आपने Budget पेश किया, ठीक है। तो ऐसा हिस्ट्री में 3-4 बार हुआ है, देखते हैं कितनी कितनी बार हुआ। सबसे पहली बार 1958 में पंडित नेहरू ने Budget पेश किया था, जब FinanceMinister टी टी कृष्णमाचारी ने रिजाइन कर दिया था। टी टी कृष्णमाचारी ने रिजाइन किया 1958 में, तो पंडित नेहरू ने पहली बार Budget पेश किया as a prime minister. He was not the full time FinanceMinister, he was the prime minister who presented the Budget. 1970 में मिसेस इंदिरा गांधी ने Budget पेश किया on the resignation of Morarji Desai. Similarly 1987-88 में राजीव गांधी जी ने प्रेजेंट किया Budget जब FinanceMinister वीपी सिंह ने रिजाइन किया था। तो, तो टी टी कृष्णमाचारी, मोरारजी देसाई और वीपी सिंह जब जब इन्होंने रिजाइन किया है तब तब एक प्राइम मिनिस्टर ने Budget पेश किया। और first women, uh, to present the Budget was Miss Indira Gandhi, but Mrs Indira Gandhi, but एक चीज आ जाती है, first full time women was the Nirmala Sitharaman.
ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट बढ़ते हैं इस पे। मोरारजी देसाई के पास रिकॉर्ड है कि उन्होंने सबसे ज्यादा बार Budget पेश किया है, मतलब 10 बार भाई साहब, 10 बार उस इंसान ने Budget पेश किया है। और सेकंड रैंक होल्डर है हमारे पी चिदम्बरम साहब और प्रणब मुखर्जी साहब। पी चिदम्बरम साहब ने 9 बार और प्रणब मुखर्जी साहब ने 8 बार Budget पेश किया। तो ये तीन नाम याद रखने बड़े इंपॉर्टेंट है। मोरारजी देसाई 10 बार, चिदम्बरम साहब 9 टाइम्स एंड प्रणब मुखर्जी 8 टाइम्स। इन्होंने 10, 9 और 8 बार Budget पेश किए हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं, वही आर्टिकल 112, 112, कभी भी Budget कहीं डिफाइन नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में। आर्टिकल 112 बोलता है कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट पब्लिश किया जाएगा, स्टेटमेंट जो कि एस्टिमेट करेगा कि आपके रिसिप्ट्स कितने होंगे, आपके एक्सपेंडिचर कितना होगा, मतलब आपकी आमदनी कितनी होगी और आप खर्चा कहाँ करोगे, कितना करोगे, ठीक है। और देखेंगे आमदनी कहाँ कहाँ से होती है सरकार की। Receipts and expenditure are shown under 3 parts, ये 3 पार्ट में बताया जाता है। सबसे पहला है आपका consolidated fund, consolidated fund of India and the public accounts of India, कि कंसोलिडेटेड फंड जिसमें सैलरी वगैरह दी जाती है, कंटिजेंसी फंड 267 और वो 266। प्रिपेयर कौन करता है ये budget? Department of economic affairs, ministry of finance के अंदर आता है। फिस्कल ईयर क्या है? 1 अप्रैल से 31 मार्च, ये तो हर किसी को पता है कि कम जैसे अगर आप कॉमर्स सब्जेक्ट्स हो तो आपका नया साल 1 अप्रैल को स्टार्ट होता है, बाकी लोगों का 1 जनवरी से शुरू होता है। तो ये चीज़ है। तो यहाँ पर इन सब चीज़ों पे थोड़ा पकड़ बना के रखना कि आ जाए कि Budget कहाँ है, budget is nowhere defined, annual financial statement is defined in article 112। तीन पार्ट में होता है, कंसोलिडेटेड फंड, कंटिजेंसी और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। प्रेजेंट कौन करता है, बनाता कौन है? डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स। और वहीं पर ये चीजें चेंज हो जाएँगी जब आप EconomicSurvey की बात करोगे। वहाँ पर कौन होता है? CEA, chief economic adviser. Comment section में बताना who is the current CEA of India, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, ये है अचीवमेंट्स इन 2014। देखो सबसे पहले Budget में एंटर होने से पहले ये बताया गया कि हमने 2014 से लेकर आज तक, मतलब 8 साल 9 साल में क्या अचीव किया है। देखते हैं क्या क्या अचीव किया है मोदी जी एंड गवर्नमेंट ने। सबसे पहली बार 11.7 करोड़ में स्वच्छ भारत मिशन। अच्छा देखो इसमें ना ये मत याद रखना कि कितना किस पे क्या इन्वेस्टेड है, बट हाँ ये मिशंस के बारे में पढ़ना, यहाँ से चीजों को उठाना। जैसे हम लोगों ने एनुअल फाइनेंशियल स्टेट जब वो पढ़ रहे थे, हम EconomicSurvey पढ़ रहे थे, तो उसमें हम लोगों ने देखा कि क्या क्या कहाँ कहाँ इन्वेस्टमेंट है। तो इन स्कीम्स के बारे में पढ़ना, ये स्कीम्स याद रखना, यही स्कीम्स कभी कभार एग्जाम में घुमा फिरा के पूछी जाती हैं, ठीक है। अच्छा हम एक चीज और है कि हम वर्ल्ड में 10th लार्जेस्ट इकोनॉमी थे और अब 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी है, ठीक है। एलपीजी कनेक्शंस थ्रू उज्ज्वला योजना, उज्ज्वला योजना में क्या होता है? एलपीजी कनेक्शंस, ये ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, Ujjwala Yojana is related to what. अभी इस पर बहुत सारे इन्होंने स्कीम्स लॉन्च किए हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे।
220 crore Covid vaccination of 102 crore persons, ठीक है। 47.8 crore bank accounts under the PM Jan Dhan Yojana, ठीक है। उसके बाद पीएम सुरक्षा बीमा एंड पीएम जीवन ज्योति योजना, उसके बाद पीएम किसान सम्मान निधि, और पर कैपिटा इनकम हमारी डबल हो गई 1.97 लाख से। तो ये चीज याद रखना कि अचीवमेंट्स क्या क्या थे। अचीवमेंट्स में आप ये उज्ज्वला योजना याद रख सकते हो, पीएम जनधन किससे रिलेटेड है, स्वच्छ भारत किससे रिलेटेड है, और कितने लार्जेस्ट इकोनॉमी से अभी तक हम आए हैं। इस तरह के क्वेश्चंस भी फ्रेम हो सकते हैं, नो डाउट। चलिए, तो स्टार्टिंग में बताया था कि हम ये बात करेंगे, ये मिंट जीन से लिया है मैंने इसको, कि खर्चा कहाँ होता है, पैसा कहाँ से आता है। और अगर आप इंस्टाग्राम चलाते हो तो हिंदुस्तान टाइम्स ने, हिंदुस्तान टाइम्स ने बड़ा अच्छा इमेज डाला था एक, जिसमें उन्होंने दो सर्कल्स बनाए इस तरह से, और उन्होंने लिखा यहाँ पर एक रुपया, माय बैड, उन्होंने बड़े अच्छे से लिखा यहाँ पर रुपीज वन, रुपीज वन, और इसका एक पाई चार्ट बना दिया, जिससे ये पता चलेगा कि आपका खर्चा कहाँ हो रहा है, कहाँ से पैसा आ रहा है और कहाँ पैसा जा रहा है। ये चीज़ जानना जरूरी है ना, घर पे भी अगर आप कुछ इधर उधर खर्च करो तो पूछा जाता है कहाँ से आ रहा है, कौन से बैंक में डाका डाले हो, क्या कर रहे हो। वैसे ही वैलेंटाइंस आ रहा है, आधे लोग तो वैसे ही बैंक में डाका डालेंगे अब। चलिए देखते हैं भाई कि हमारी सरकार कहाँ से पैसा लाती है। तो rupees come from borrowing and other liabilities. देखो बोरोविंग होता है कि मतलब कहीं से आप ले रहे हो पैसा, उधार ले रहे हो, लाइबिलिटीज होती है कुछ कुछ हमारी, तो वहाँ से थर्टी फोर परसेंट वहाँ से आ जाता है। ये जब जोड़ोगे ना पूरा लास्ट में तो यहाँ हंड्रेड हो जाएगा। इतना भरोसा रखो निर्मला मैडम पे, he is good at at this. उसके बाद है नॉन टैक्स रिसिप्ट्स सिक्स परसेंट है, ऑब्वियसली नॉन टैक्स से होगा तो कमी होगा। नॉन डेट कैपिटल रिसिप्ट्स मतलब जहां पर आपका कर्जा नहीं है, जिस कैपिटल पे डेप्ट नहीं है, वो दो परसेंट। कस्टम्स से फोर परसेंट, जीएसटी सत्रह परसेंट, ये बहुत कम है ये जीएसटी। उसके बाद कॉर्पोरेशन टैक्स पंद्रह परसेंट, ये भी बहुत कम है कॉर्पोरेशन टैक्स। जितने मतलब अगर आप एक एस्टिमेट लगाना कभी कि एक मिडिल क्लास जितना टैक्स देता है उतना ये कॉर्पोरेट टैक्स नहीं देते हैं। यूनियन एक्साइज ड्यूटी सेवन परसेंट और इनकम टैक्स पंद्रह परसेंट। इनकम टैक्स जो आप साल भर में जो भी कमाते हो, इनकम में बहुत सारी चीज़ें आ जाती है। अब देखो जब आप इनकम की बात करते हो ना, तो इनकम से आपको मतलब लगता होगा कि हाँ इनकम मतलब सैलरी, नहीं, सैलरी तो होता है बट सैलरी के बहुत सारे टाइप्स होते हैं। अकेले सैलरी का मतलब ये नहीं होता है कि आपने कहीं काम किया और आपको पैसे मिल गए, that is the salary, no. एक तो होता है आपके वेजेस। अब वेजेस कैसा होता है, दिहाड़ी। अगर मान लो कि कोई कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे हो, नॉन कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे हो, डेली पैसा मिलता है, वहां से जो पैसा आता है उसे भी हम सैलरी कहते हैं, ठीक है। अगर मान लो आपके परक्यूजिट्स है कुछ, परक्यूजिट्स बेसिकली आपका जैसे कुछ एक्स्ट्रा मिलता है अपार्ट फ्रॉम द सैलरी जो आपको बेनिफिट्स मिलते हैं वो सब चीज़ें आ जाएंगी। आपको आगे अगर देखना चाहो इसमें तो आपको पेंशन्स मिल जाएगा, इसमें ही आ जाएगा ये पार्ट। अब वो टैक्सेबल नॉन टैक्सेबल वो अलग चीज़ हो जाती है। इसमें और देखोगे तो इंसेंटिव्स हैं। अच्छा, इंसेंटिव मॉनिटरी नॉन मॉनिटरी दोनों होती है। मॉनिटरी मतलब पैसा में, जैसे मान लो कि कहीं काम कर रहे हो, इंसेंटिव में दस हज़ार रुपये मिल गए, या इंसेंटिव में कुछ गिफ्ट मिल गया, तो गिफ्ट मिला तो नॉन मॉनिटरी, पैसा मिला तो मॉनिटरी। तो इस तरह की चीज़ें होती है। वैसे बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर, ये तो बस एक वो था एग्जाम्पल कि हाँ सैलरी में एक बहुत सारी चीज़ें होती है जो आप इनकम के अंदर आती है। अच्छा, ये याद रखना ये इनकम वाला एस्पेक्ट, क्योंकि जब आगे हम पढ़ेंगे अभी कि इन्होंने टैक्स रिबेट जो दिया है, rebate is basically the discount, rebate जो दिया है गवर्नमेंट ने वो, तो ये तो देख लिया कि भाई पैसा कहाँ कहाँ से आ रहा है, अब कहाँ कहाँ जा रहा है, ये चीज़ देखते हैं, खर्च कहाँ हो रहा है। रुपी गोज टू, ये एक रुपया का हिसाब है, अगर एक रुपया का चौंतीस परसेंट वो होता है, इस तरह से चलता है। Interest payment, interest payment, payment तो करना ही पड़ेगा ना, इंटरेस्ट अगर आपने कहीं से कुछ पैसा ले रखा है तो आपका इंटरेस्ट लगेगा। सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स, जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो स्कीम्स निकालती है, पीएम जनधन, उज्ज्वला, उसमें कहाँ से आएगा पैसा, खर्चा तो करना पड़ेगा ना उसमें। सब्सिडीज, सब्सिडीज में आप ले लो सबसे best example gas cylinder, gas cylinder में जो सब्सिडीज मिलती है वो सब यहीं से आती है। डिफेंस का खर्च आठ ही परसेंट है डिफेंस में, क्योंकि अब इन्होंने वो हटा दिया ना पेंशन वाला, आप, आफ्टर वो Agniveer. Four percent pensions, central sponsored schemes, finance commission, state share tax duties and other expenditures. तो इन सब में ये खर्चा करते हैं और वहां से वो पैसा लेते हैं, और ये डिफरेंस जो होता है ना, डेफिसिट क्रिएट करता है। आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया। अगर आप मतलब मान लो कि सरकार इस चीज से एक हज़ार रुपये कमा रही है, लेट सपोज एक हज़ार रुपये कमा रही है, रुपीज वन थाउजेंड, और इसमें वो खर्चा करने में बारह सौ रुपये खर्च कर दे रही है, तो कितना हो गया ट्वेल्व हंड्रेड माइनस वन थाउजेंड, तो टू हंड्रेड रुपीज और चाहिए। तो ये क्या करेगा सरकार, कर्ज लेना शुरू करेगी यहाँ पर। और ये जो टू हंड्रेड होता है इसे ही हम कहते हैं डेफिसिट। तो ये टर्म आप बहुत सुनोगे जब भी आप EconomicSurvey या फिर Budget पढ़ोगे तो डेफिसिट की बात होती है, revenue deficit, capital deficit, deficit बहुत तरह के होते हैं। बट एक ओवरऑल नॉलेज के लिए डेफिसिट मतलब होता है आप कितना कर्ज में हो। और एक बेसिक टर्म में जाने तो डेफिसिट तब होता है जब आपकी आमदनी अठन्नी हो और खर्चा आप रुपया में कर रहे हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। अच्छा, ये हमारा, इसको जानने से पहले सप्तऋषि जानो क्या होता है। सप्तऋषि बेसिकली अमृतकाल, जो स्टार्टिंग में मैंने बताया कि ये Budget अमृतकाल का Budget है, और ये Budget अमृतकाल का Budget क्यों है ये जानो।
ये इसलिए है क्योंकि हमारा इंटेंशन इसमें है inclusive development, reaching the last mile, अंत तक जाना है, है ना, infrastructure and investment, unleashing the potential, green growth. ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि जी ट्वेंटी आ रहा है, कार्बन न्यूट्रलिटी की बात करते हैं, यूएनएफ ट्रिपल सी भी है यहाँ पर। तो ग्रीन ग्रोथ की जब बात करोगे तो कुछ एक आधा टॉपिक है that I am mentioning here, तो उनको पढ़ लेना अच्छे से क्योंकि हमारी डिस्कशन हुई है लास्ट क्लास में उस पर। ग्रीन ग्रोथ की जब भी बात करते हो आप बात करते हो कार्बन न्यूट्रलिटी की, और कार्बन न्यूट्रलिटी का यूएनएफ ट्रिपल सी से बहुत ज्यादा लेना देना है। इसमें आपका कोप आता है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। बताना कमेंट सेक्शन में लास्ट कोप कहाँ हुआ था और कौन सा कोप इंडिया में हुआ था, ठीक है। इसके बाद आती है कार्बन क्रेडिट। जो लोग नए हैं उनको बता दें कार्बन क्रेडिट का मतलब होता है, एक एग्जाम्पल से समझते हैं कार्बन क्रेडिट। कार्बन, अच्छा ये कोप वो पढ़ लेना क्योंकि इस बार के एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट हो सकता है और मोदी जी ग्रीन के ऊपर बहुत फोकस्ड हैं। और इस बार के जी ट्वेंटी में देख लेना, अभी तो साल भर चलेगा ये चेयर, अलग-अलग मीटिंग्स होती हैं, तो जी ट्वेंटी के चेयर में एक चीज़ देखना ध्यान से, कहीं ना कहीं बताया जाएगा कार्बन क्रेडिट, कार्बन के बारे में, ये कार्बन एमिशन हमें कम करना है। इसमें बहुत सारे कन्वेंशन हैं, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, पेरिस एग्रीमेंट है, बहुत दस तरह की इसमें एग्रीमेंट्स किए गए थे, राइट। अब इसमें जब बात करोगे आप कार्बन क्रेडिट क्या होता है, तो लेट सपोज कि इंडिया की, इंडिया के पास हर कंट्री को सौ सौ यूनिट कार्बन क्रेडिट दिया गया, आप कार्बन सौ सौ यूनिट यूज कर सकते हो मैक्स। हमने कहा ठीक है। अब हम ऐसे पॉलिसीज लेके आए जिससे हम 80 यूनिट्स में कार्बन में अपना काम चला लिए, ठीक है। कितना बच रहा है 20, तो 20 हम किसी और कंट्री को भेज देंगे जिसको जरूरत है उसकी, तो वहाँ से हमने जो क्रेडिट लिया वो कार्बन क्रेडिट हो गया। उसके बाद हमारे पास यूथ पावर, यूथ पावर पे भी मोदी जी ने कुछ बड़ा अच्छा बताया है, देखेंगे। और फाइनेंशियल सेक्टर, ये है हमारा सप्तऋषि। सप्तऋषि याद कर लेना, आ सकता है एग्जाम में which of the following was not included in the Saptarishi, ठीक है। ये सात टर्म्स याद होने चाहिए आपको, इस पे पूरा गेम हो जाएगा आपके Budget का। चलिए तो वापस पिछले वाले पे चलते हैं। ग्रीन ग्रोथ में क्या क्या है देखते हैं। ग्रीन, अब एक एक सप्तऋषि को डील करते चलेंगे। ग्रीन ग्रोथ में क्या है, green credit programme, PM Pranam scheme, इसके रिलेटेड मेरे पास क्वेश्चन भी है, to be launch to incentivise the state UTs to promote the alternative fertilisers. तो अगर क्वेश्चन आए कि पीएम प्रणाम किससे रिलेटेड है, तो फर्टिलाइजर्स का एक आता है ना ऑल्टरनेटिव देने के लिए। फर्टिलाइजर से क्या होता है, सॉइल इरोजन या फिर दस तरह की जो प्रॉब्लम्स होती हैं सॉइल में, सॉइल पॉल्यूट होता है, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन होता है, उसको इरोड करने के लिए, कम करने के लिए पीएम प्रणाम स्कीम। पीएम प्रणाम यहाँ इसका फुल फॉर्म भी दिया हुआ है, सब कुछ है इस पीपीटी में, ऐसा भी कोई एक चीज नहीं है जो मिस्ड है।
PM programme for promotion awareness nourishment and ये पढ़ लेना, I am just weak at my eyesight, तो उसको देखना। उसके बाद है 500 न्यू वेस्ट टू वेल्थ, जिसे हम कहते हैं Gobardhan scheme, waste to wealth management जिसे हम कहते हैं गोवर्धन स्कीम, ठीक है, गोबर धन, इस तरह से इसको जोड़ सकते हो। उसके बाद आता है मिष्टी। मिष्टी की भी फुल फॉर्म यहाँ लिखी है, Mishti to be taken the mangrove plantation. ये मैनग्रोव प्लांटेशन की बात आपको कोप 27 में की गई थी, मैनग्रोव की बात याद रखना, ये बात की गई है। ये हर कुछ कहीं ना कहीं इंट्रा इंटर रिलेटेड है सब आपस में। अमृत धरोहर, ये 3 साल में optimal usage of the wetlands, again बात आ गई वेटलैंड्स की, और वेटलैंड्स पे तो क्वेश्चन आ चुका है। रामसर साइट्स, रामसर कन्वेंशन याद करो वेटलैंड्स में। और यहां पर आपको क्या पढ़ना है, रामसर साइट्स प्लस कन्वेंशन। और रामसर साइट्स इंडिया में है 75। जब हम 75वां साल मना रहे थे अपने आज़ादी का, तो हमने 75 रामसर साइट्स डाले उसमें टोटल, ठीक है। तो वेटलैंड्स हो गया अमृत धरोहर, मिष्टी हो गया आपको mangrove plantation, waste to wealth हो गया गोवर्धन, और पीएम प्रणाम हो गया ऑल्टरनेटिव फर्टिलाइजर स्कीम। तो आई होप कि ग्रीन ग्रोथ में यहाँ पर क्लैरिटी है और सेशन बताना कैसा लगा, राइट। चलिए नेक्स्ट आते हैं, सप्तऋषि देख लिया हम लोगों ने, फाइनेंशियल सेक्टर्स पे आते हैं। तो फाइनेंशियल सेक्टर में सबसे पहले है महिला सम्मान भारत पत्रास। इसमें क्या है कि 2 साल के लिए 2 लाख तक का वो एक फैसिलिटी दिया जाएगा विमेंस को। Benefits to the senior citizen 15 से 30 lakh, saving scheme, gift ISC, several incentives to promote the business activities. ये होते हैं ना एमएसएमईज को प्रमोट करने के लिए बेसिकली ये इंटेंशन किया जाता है। एमएसएमई 2002 में आया था इंडिया में। एमएसएमई, एमएसएमई होता है basically micro small medium enterprise, micro small medium enterprises, छोटे मोटे जो एंटरप्राइजेस होते हैं एमएसएमईज, उन पे बेसिकली ये फोकस किया जाता है कि छोटे छोटे जितने स्टार्टअप्स हैं, बिजनेस एक्टिविटीज हैं, उनको प्रमोशन मिले। नेक्स्ट है फाइनेंशियल सेक्टर्स में ही fiscal management, free loan to states, 50 साल interest free loan to states, fiscal deficit of 3.5% of GSDP allowed states, मतलब आप 3.5% तक का आप जा सकते हो, फिस्कल डेफिसिट कंप्लीटली फाइन। और बजट एस्टिमेट है 2023-24 का 27 लाख करोड़, और टोटल एक्सपेंडिचर है 45 लाख करोड़, और नेट टैक्स है हमारे पास 23 लाख करोड़, ठीक है। तो जब जोड़ोगे ना 7 3 10, 2 2 4 1 5 50, और टोटल एक्सपेंडिचर 45, कुछ ना कुछ हम बचा लेंगे इनके हिसाब से, डेफिसिट में नहीं जाना चाहिए। तो ये था इतना, आई होप कि यहाँ पर चीज़ें क्लियर होंगी। अब आगे और देखते हैं क्या क्या रिलेटेड फैक्ट्स है। Substantial relief in personal income tax. अच्छा, पर्सनल इनकम वही होता है जो सैलरी, वेजेस, परक्यूजिट्स जो भी आपकी होती हैं, अलाउंसेज, रिबेट्स, वो सब कम मिला के ये पर्सनल इनकम होता है। तो 7 लाख तक न्यू टैक्स रिजीम में कोई टैक्स नहीं लगेगा। स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 तक to salaried people and deduction of 15,000 for pensioners.
कि इतना तक डिडक्टेड है उसके बाद टैक्स लगेगा। कि जैसे मान लो किसी की सैल पेंशन है तीस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार डिडक्ट करो, बचा कितना? पंद्रह हज़ार। अब ये पंद्रह हज़ार पर टैक्स शुरू होगा, वो तो वैसे भी टैक्स में आओगे ही नहीं ब्रैकेट में फिर तो। और रिडक्शन हाईएस्ट सरचार्ज रेट कितना होगा? सर चार्ज पे जो टैक्स पे जो टैक्स लगता है surcharge. Tax exemption limit to leave encashment, leave encashment होता है बेसिकली जैसे मान लो कि साल में सत्ताईस या बीस छुट्टियाँ आपके पास, किसी भी कंपनी में काम करते हो बीस छुट्टियाँ, आपने एक भी छुट्टी नहीं ली, तो आपने क्या किया, उस बीस साल के लीव को कन्वर्ट करा लिया पैसे में, तो वो लीव इनकैशमेंट में भी पच्चीस लाख तक का ये नॉन गवर्नमेंट सैलरीड एम्प्लॉयज तक को एग्जेम्पशन मिला, टैक्स लिमिट पच्चीस लाख तक इन द लीव इनकैशमेंट, ठीक है, लीव को इनकैश करा लेना बेसिकली। नेक्स्ट देखते हैं सब्सटेंशियल रिलीफ, ये है पूरा नया डेटा कि छह लाख तक पांच परसेंट, नौ लाख तक दस, बारह, पंद्रह, पंद्रह, बीस एवं पंद्रह तीस, ठीक है। मतलब सोच रहे हो जो, जो इंसान चौदह लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे कमा रहा है वो बीस परसेंट देगा, जो पंद्रह लाख कमा रहा है या एक रुपया उससे ज्यादा कमा रहा है तो वो तीस परसेंट देगा। चलिए इनडायरेक्ट टैक्स प्रपोजल्स में क्या है, ग्रीन मोबिलिटी, इलेक्ट्रॉनिक्स। अच्छा ये है बेसिकली इनके रेट्स सस्ते होंगे। कैसे? ग्रीन मोबिलिटी में क्या किया इन्होंने, एक्साइज ड्यूटी एग्जेम्प्ट कर दी, एक्साइज ड्यूटी एग्जेम्प्ट कर दी ग्रीन मोबिलिटी में। इलेक्ट्रॉनिक्स में रिलीफ दिया कस्टम ड्यूटी पे, इलेक्ट्रिकल्स में custom duty on electronic kitchen chimney from साढ़े सात से पंद्रह परसेंट कर दिया। अच्छा अब इसके बाद क्या है, केमिकल्स और पेट्रोकेमिकल्स में जो एग्जेम्प्ट बेसिक कस्टम ड्यूटी होती है पेट्रोकेमिकल्स पे उसको एग्जेम्प्ट कर दिया। इनडायरेक्ट, अब इनके प्राइसेस महंगे हो गए, जो मरीन प्रोडक्ट्स होते हैं, जो श्रिम्प फीड हो गए या फिर उनके प्राइसेस बढ़ गए, सिगरेट्स के प्राइस बढ़ गए, इन पे सोलह परसेंट का ड्यूटी लगाया गया, ठीक है। नेशनल कैलेमिटी कंटिंजेंट ड्यूटी लगता है सिगरेट्स पे, ये चीज याद रखना, national calamity contingent duty important है। उसके बाद lab grown diamonds, precious metals, compound rubber, इस पे बढ़ा दिए, इनके रेट्स बढ़ाए गए और पिछले वाले के रेट्स घटा दिए गए। एक मीम भी आया था ना कि स्मोकर्स वाइल स्मोकिंग की इसलिए स्मोक कर रहा हूँ क्योंकि सिगरेट के प्राइस बढ़ गए, तो ये टेंशन में थे भाई साहब। चलिए नेक्स्ट आते हैं vision for Amritkaal and empowered inclusive economy. ये तो देख ही लिया अभी, Amritkaal golden era, it signifies the coming period is growing to be the most prosperous. कैसे प्रॉस्पेरस होगा, इन सब चीजों को हमने देखा। नेक्स्ट आते हैं Amritkaal also describes the hope for a better future where India would be self reliant, global hub for millets. अच्छा अब आते हैं कुछ कुछ स्कीम्स पे जिसपे की बातें हो रही थी, वो है कि global hub for millets Shri Anna, Shri Anna, ठीक है, मिलेट्स के लिए श्री अन्न। अच्छा मिलेट्स के पता होना चाहिए कि डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया है, दो हज़ार तेईस को ईयर ऑफ मिलेट्स डिक्लेयर किया है, ईयर ऑफ मिलेट्स, ठीक है, ये याद रखना, ईयर ऑफ मिलेट्स 2023, और वो स्कीम से रिलेटेड है, that is the Shri Anna. उसके बाद है निर्मला सीतारमन ने प्राइम मिनिस्टर को कोट करते हुए कहा कि हम मिलेट्स को पॉपुलराइज करेंगे, ये बाजरा, कुट्टू, रमदाना, कनगनी, ये पूरा Budget के स्टेटमेंट से उठाया गया, इसको आप छोड़ सकते हो। गोवर्धन स्कीम अभी देखा, गैल्वेनाइजिंग ऑर्गेनिक बायो रिसोर्स, ठीक है, दिस 200 कंप्रेस्ड बायोगैसेस प्लांट्स वगैरह इंक्लूड होंगे इसमें। यूथ पावर, यूथ पावर के लिए एक स्कीम है अमृत पीढ़ी, एजुकेशन पॉलिसी स्किल बेस्ड, इस पे काम किया जाएगा। तो I hope कि Budget आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, और इसमें कोई भी डाउट आए जस्ट मेंशन करना और वो याद करना मत भूलना, डेट इज द जो EconomicSurvey था उसके बाद आप Budget पे आइएगा तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा, राइट। तो अभी तक देख लिया हम लोगों ने Budget का एक ओवरऑल एस्पेक्ट क्या था, क्या-क्या चीज़ें थी, कितनी स्कीम्स थी, कितना निर्मला मैडम खर्चा करने वाली हैं, कितना आने वाला है, कहाँ से आने वाला है, क्या टर्मिनोलॉजीज है। I hope कि यहाँ पे क्लैरिटी आ गई होगी एक। और अब देखते हैं हमारे अगले टॉपिक्स क्या-क्या हैं। तो चलिए बैक टू पवेलियन। थोड़ा टाइम लगेगा पवेलियन जाने में, इतने भी शॉर्ट पिच पे नहीं रहने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, नेक्स्ट क्या फर्स्ट टॉपिक है हमारा अडानी साहब का। तो अडानी साहब को आ जाने दीजिए, फिर स्टार्ट करते हैं। Yes, here is the Adani. Adani crash stalls parliament, opposition seeks JPC probe. ठीक है, ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की प्रोब लगी है कि भाई साहब पता करो कहाँ जा रहा है पैसा। तो देखते हैं कहाँ जा रहा है, पता करते हैं हम भी। Citing public interest and risk to saving of people, parties demand and a debate on the high exposure of the public financial institutions such as the SBI, LIC to the group, they plan to stage a joint protest on the house premise on Monday. देखो बेसिकली हुआ क्या है कि जहाँ से पैसा ये लोग उठाते हैं ना, तो वहाँ पर जाता नहीं है। तो ये बेसिकली जो जिसे हम कहते हैं इकोनॉमिक डिफॉल्टर्स, बेसिकली जैसे आपके माल्या साहब है, माल्या साहब से कंपेयर नहीं करना चाहिए, बट स्टिल जो बात है सो है कि डिफॉल्टर्स होते हैं। तो इन डिफॉल्टर्स को कर्ब करने के लिए अब पार्लियामेंट ने कहा कि भाई अब, अब तो हम प्रोटेस्ट करेंगे, पता करो क्या चल रहा है इसका। तो अडानी ग्रुप में एग्जैक्टली क्या हो रहा है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद अलेज किया गया इनको कि ये राउंड ट्रिपिंग ऑफ मनी कर रहे हैं। तो हमारे पास दो चीजें हैं यहाँ पे पढ़ने के लिए, राउंड ट्रिपिंग ऑफ मनी क्या होता है और जी ए ए आर एक बड़ा प्यारा टर्म है when it comes to the economics and all. तो जी ए ए आर एक टर्म होता है जो इसमें कंबाइन किया जाता है, और रिपोर्ट का नाम याद रखना हिंडनबर्ग रिपोर्ट। तो राउंड ट्रिपिंग क्या होता है, अ, जैसे अगर आप दिल्ली से हो तो आपके लिए एक, आप एक वर्ड से फेमिलियर हो गए जिसे कहते हैं गेड़ी मारना, या नहीं फेमिलियर है तो कहीं और से भी होंगे, आउटसाइड दिल्ली होंगे, तो घूम के आते हैं, वही है, ये पैसा घुमाने का तरीका है, राउंड ट्रिपिंग ट्रिप होता है बेसिकली। अब इस पे वो हनी सिंह का गाना याद मत कर लेना, पेरिस का ट्रिप, ठीक है, ये पैसा गया और ऐसे पैसे आएगा।
पैसा जाएगा, ठीक है, वो पता नहीं कैसे जाएगा, लेकिन आएगा एज ए इन्वेस्टमेंट। देखते हैं क्या। Round tripping refers to money that leaves the country through various channels and make its back to the way country often as the foreign investment. पैसा तो गया, कैसे गया ये पता नहीं, लेकिन जब आएगा तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट की तरह से आएगा। लेट सपोज, लेट सपोज कि यहाँ से पैसा गया और ये बहुत सारे चैनल्स से हमने एक कंपनी बनाई, होल्ड कंपनी बाहर में, विदेश में, ठीक है, और ऐसे कंट्री में बनाएंगे जहाँ पर हमारा टैक्स वगैरह कम लगता हो, तो यहाँ से ये इन्वेस्ट करेंगे हमारे कंट्री में कि देखो भाई अपना तो एफडीआई आ रहा है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, मैं फॉरेन, फॉरेन कंपनी मेरे कंपनी में इन्वेस्ट कर रही, क्या प्रॉब्लम है भाई आपको, है ना, क्या तकलीफ है इस सज्जन को। तो this mostly involves the black money. मैंने स्टार्टिंग में ही कहा कि बहुत सारे चैनल से दिए जाते हैं, हवाला चैनल से, बहुत सारे चैनल्स होते हैं black money, and is although often used for the stock price manipulation. देखो स्टॉक प्राइस मैनिपुलेशन यहाँ पे ऐसे हो जाता है कि अगर कोई कंपनी यहाँ से बहुत सारा पैसा भेजी, ठीक है, अब इस कंपनी ने इन्वेस्ट किया, ये तो डायरेक्ट इन्वेस्ट करेगी कंपनी में, डायरेक्ट डालेगी पैसा लो, या फिर स्टॉक्स में पैसा डालेगी उस कंपनी के। जैसे अडानी के बहुत सारे स्टॉक्स हैं, तो कोई भी एक स्टॉक ले लो अडानी का, अब उस स्टॉक में वो बाहर की कंपनी पैसा डालेगी तो वो इन्वेस्टमेंट तो है, बट वो स्टॉक इन्वेस्टमेंट है। भाई साहब आप खुद के पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो खुद के ही स्टॉक में एक तरह से, बट हाँ आपका चैनल चेंज हो गया, आप दिखा नहीं रहे हो वो चीज़, मैं कर रहा हूँ लेकिन मैं नहीं कर रहा हूँ, ये चीज़ है। और स्टॉक्स के प्राइसेस घटते बढ़ते कोई सुनो भाई साहब स्टॉक के प्राइस इतने बढ़ गए, तो ये सब चीज़ें भी होती हैं, ऐसा नहीं है कि हर कुछ लीगल ही होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसमें क्या क्या है। How does the money return to India, money कैसे आएगा? देखो मनी है ऑफशोर फंड से आता है जो इन्वेस्टमेंट के तरीके से इंडिया में आएगा, और इसमें ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स होता है और पी नोट्स होते हैं। कभी भी फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो आता है इस तरीके से, उसे हम कहते हैं पी नोट्स के थ्रू इन्वेस्ट किया जाता है। P notes are basically the promissory notes. अब देखते हैं पी नोट्स होते क्या हैं, कौन रेगुलेट करता है। P notes are derivative instruments issued by the registered foreign portfolio. विदेश के पोर्टफोलियो रजिस्टर करते हैं उसको और ओवरसीज इन्वेस्टर्स उसमें डालते हैं, और ये इसमें रजिस्टर करना जरूरी नहीं है। जब आप पी नोट्स के थ्रू इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपको सेबी के पास रजिस्टर करना जरूरी नहीं होता है। नेक्स्ट है हमारे पास round tripping often done through series of transaction. कभी भी एक ट्रांजेक्शन से आप राउंड ट्रिपिंग नहीं कर सकते, भाई साहब पता लग जाएगा। और राउंड ट्रिपिंग ना एक लाख, दो लाख, दस लाख, पंद्रह लाख की नहीं होती, करोड़ों में राउंड ट्रिपिंग होती है। और उस वो जो है उसमें गार की ट्रैपिंग से आप एग्जेम्प्ट हो जाते हो आसानी से। जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल, तो देखते हैं जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल क्या है, कैसे हुआ, क्या हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, सब देखेंगे। फर्स्ट इंट्रोड्यूस किया गया इसको 2012 में, ठीक है, और ये chapter 10 A of income tax act 1961 इससे डील करता है।
GAAR provisions are effective from assessment year 2018 से 19। तो असेसमेंट ईयर क्या है? देखो असेसमेंट ईयर होता है, जैसे दो चीज होती है, एक प्रीवियस ईयर एक असेसमेंट ईयर। प्रीवियस ईयर होता है पिछला साल, as the name suggest. Assessment year हुआ जिस साल पे आपका टैक्स कैलकुलेट होता है उसे हम कहते हैं असेसमेंट ईयर, ठीक है। और जिनका असेसमेंट होता है उसको हम कहते हैं असेसी, जिसका जैसे मान लो कि मेरा टैक्स कैलकुलेट होता है मेरे इस पिछले साल के उस पे टैक्स पे, या जितना भी मैंने इनकम किया पिछले साल उस पे जो टैक्स कैलकुलेट होगा उसे हम कहेंगे असेसमेंट ईयर, उस ईयर को, ठीक है। और मुझे कहेंगे SSC, जिसको मुझे टैक्स दे, मेरे ऊपर असेसमेंट हो रहा है तो I am the SSC, और जो कर रहा है वो असेसमेंट, उस प्रोसेस को असेसमेंट, ठीक है। और यानी फाइनेंशियल ईयर 2017-18 ऑनवर्ड्स इसको देखा जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास constitution of the panel. GAAR as existed current form the regulations of 17-18 assessment year, fairly subjective level of offer officers to pick up cases. Next है हमारे पास GAAR would go into effect the tax department thinks that some transaction structures is outside India were set up done to otherwise paying income tax. ये बेसिकली यही करते हैं, इनकम टैक्स पे नहीं करना है भाई साहब, बहुत इनकम टैक्स पे करना पड़ जाएगा अगर आप डायरेक्ट करोगे ना, बहुत इनकम टैक्स पे करना पड़ जाएगा, तो इसलिए ये घुमाते हैं पैसे, तो ये वही चेक करता है। अब जेपीसी क्या होता है, क्योंकि ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी थी, joint parliament as the name suggest both Lok Sabha and Rajya Sabha आएँगे, बट लोकसभा के मेंबर ज्यादा होते हैं in comparison to the Rajya Sabha in the JPC. JPC एक एड हॉक बॉडी है, याद रखना, ठीक है। It is set up for a given, एक पर्टिकुलर टाइम के लिए होता है, जैसे अभी अडानी का हो गया, बात हो गई, खत्म हो गया, ठीक है, जेपीसी कमेटी डिसॉल्व। बताएँगे कुछ एग्जांपल्स आपको जेपीसी कमेटी के। एज, एज टोल्ड कि लोकसभा में, लोकसभा के डबल होते हैं in comparison to the Rajya Sabha, क्योंकि वहाँ से मेंबर्स ऑफ रिप्रेजेंटेटिव आते हैं ना, आपके रियल रिप्रेजेंटेटिव जो हैं। इफ जेपीसी हैज 10 लोकसभा तो राज्यसभा के 5 ही होंगे, ठीक है, और टोटल मेंबर ऑफ जेपीसी 15 हो जाएँगे। अर्लियर जेपीसी, बहुत सारे जेपीसी बने, जैसे बोफोर्स स्कैंडल हो गया, Harshad Mehta stock market scam हो गया, केतन पारेख हो गया, soft drink Pepsi, Pep, Pepsi pesticide issues हो गए, टू जी स्पेक्ट्रम हो गया, वीवीआईपी चॉपर स्कैम हो गया, लैंड एक्विजिशन हो गया, एनआरसी हो गया जो अभी भी होल्ड पे है, पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल हो गया, इन सब पे बनी है पार्लियामेंट्री कमेटी और रिपोर्ट्स भी आए हैं। नेक्स्ट है हमारे पास no bar on contesting 2 seats in one poll. ये होता है एक बार में दो नाव पे सवार करना बेसिकली। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कर लो, बाकी पा-, पार्लियामेंट जो है वो मेन बॉडी है इसमें, I don't know, law के हिसाब से तो यही है। केस था अश्विनी कुमार उपाध्याय का केस, और ये है 33 क्लॉज 7 ऑफ द आरपी एक्ट 1951। पहले जानेंगे क्या होता है, उसके बाद अपन इस पे आएँगे। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को यानी ट्यूसडे को 33 क्लॉज 7 को कहा कि ये सही है, इसमें जो है सो भाई पार्लियामेंट जो है विजडम ऑफ पार्लियामेंट डिसाइड करेगी, I am not to decide कि भाई ये सही है नहीं है, ये एथिकल इश्यूज है, आप देख लो अपने हिसाब से, क्योंकि आप लोग ही लड़ते झगड़ते हो, आप देखो, हमको दूर रखो इससे भाई साहब। तो विजडम ऑफ पार्लियामेंट का इन्होंने नाम दिया।
उसके बाद इसमें बेसिकली क्या है कि लेट सपोज, अच्छा इसमें आपको एग्जांपल से समझाएंगे तो ज्यादा बेटर समझ में आएगा। केस याद रखना, Ashwini Kumar Upadhyay versus Union of India, most important for the DU और MH-CET, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे देखो, 2014 में NarendraModi दो जगह से इलेक्शन लड़ते हैं, एक वडोदरा से और एक वाराणसी से। और इस केस में क्या होता है कि अगर देखो दो जगह से आप दो जगह भर रहे हो ना, अगर दोनों जगह जीत गए तो क्या होगा, दो जगह से थोड़े ना एमपी बन सकते हो। वाराणसी वडोदरा दोनों से जगह गए, दोनों जीत गए। अब दोनों जीतने के बाद क्या होगा, आपके पास चॉइस है कि आप कोई एक सीट छोड़ोगे, कोई एक सीट इन्होंने वडोदरा छोड़ी, ये वाराणसी से एमपी बन गए, ठीक है। अब ये जो खाली हुई इस पे क्या होगा, क्या जो सेकंड है वो बन जाएगा? नहीं, वो मैंडेट्स का एब्यूज होगा, abuse of the mandate of the people. तो वहां पे बाई इलेक्शंस कराए देंगे, और बाई इलेक्शन का खर्चा कौन देगा? सरकार ही देती है भाई साहब, इलेक्शन कमीशन परेशान होता है इसके पीछे। 1994-96 तक तो चार चार जगह इलेक्शन लड़ सकते थे, उसके बाद अमेंडमेंट लाया कि दो से ज्यादा नहीं करोगे तुम, बहुत ज्यादा हो रहा है तुम्हारा। वडोदरा को इन्होंने छोड़ा और वहां पे बाई इलेक्शंस कराया, तो उसके लिए खर्चा वर्चा होता है यार, थोड़ा समझा करो। 1996 में मोर कॉन्स्टिट्यूएंसीज वर अलाउड, उसके बाद अमेंडमेंट करके दो कर दिया, तो ये चीज याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास लॉ मिनिस्टर, यहाँ पर नहीं, yes, Kappan falls free says UAPA political tool. Siddique Kappan finally release from the jail, इनको यूएपीए के अंदर चार्ज किया गया था। Siddique Kappan was a journalist from Kerala. इनके लिए बहुत सारे लोगों ने लिखा, live law, Twitter, Instagram, TheHindu, Hindustan Times, Indian Express, सब ने लिखा कि सिद्दीक कप्पन का अरेस्ट गलत है और यूएपीए का यूज एक अब्यूज कर रही है गवर्नमेंट बेसिकली, और नथिंग। uh, कुछ भी हो जाए, एक छह साल के बच्चे पे आपने यूएपीए लगा दिया कि छह साल के बच्चे से थ्रेट है इस कंट्री को, ऑब्वियसली नॉट, ठीक है। तो Siddique Kappan was a journalist who came to UP to cover the Hathras case, यही था, फैक्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी ये फैक्ट्स पे भी बातें हुई थी, ठीक है। तो इसमें फालतू की चीजें नहीं चलेंगी। यूएपीए एक्ट पास हुआ था 1967 में, ठीक है। एक्ट, अच्छा यूएपीए रिसेंटली भी न्यूज में रहा था आपको पीएफआई बैन के चक्कर पे, ठीक है। अभी, अभी एक रिसेंटली हुआ था, कोई पीएफआई एक्टिविस्ट जो कोई प्रोटेस्ट ज्वाइन करी थी, उनको मना किया गया कि भाई ऐसा मत करो। सॉरी, एक पीएफआई एक्टिविस्ट थी who was filming in the Supreme Court, और उनके शायद पर्स को चेक किया गया तो पचास हजार रुपए के आसपास मिले थे, ठीक ना। ये भी न्यूज आया था बीच में। तो पीएफआई को भी जो बैन किया गया वो यूएपीए के अंदर ही किया गया था। और इसमें स्पेशल प्रोसीजर्स है टेररिस्ट एक्टिविटीज को डील करने में, बट कहीं ना कहीं ये देखा जाता है कि जब आप टेररिस्ट से डील कर रहे हो तो आप इंडिविजुअल टेररिज्म ला रहे हो, जो कि खतरा है। और यूएपीए के अंदर bail is not the rule, bail is just virtually impossible to get. आपको ही प्रूफ करना पड़ेगा कि यू आर इनोसेंट, बल्कि क्रिमिनल लॉ में ऐसा नहीं होता है, है ना। You are, you have to prove that you are guilty, you are not guilty to get the bail, ऐसा नहीं होता है कभी भी क्रिमिनल लॉ में।
Unlawful activities means conduct constitutes a crime which is contravention of any law whether such conduct occurred ये रिपब्लिक और एल्सवेयर जो भी है। तो जो हमारा सेक्शन 15 है यूएपीए का वो डिफाइन करता है टेररिस्ट एक्ट, ठीक है, जो बोलता है कि टेररिस्ट एक्ट क्या होगा, क्या इम्प्रिजनमेंट होगी, क्या पनिशमेंट मिलेगा वगैरह वगैरह। अब इसमें आगे देखते हैं क्या क्या होता है। In case of terrorist act result in death तो पनिशमेंट है डेथ या फिर लाइफ, ठीक है। Act assigns absolute power the central government by way of which if the central denies an activity as unlawful then it may by way of an official gazette declare it so. भाई साहब बहुत बड़ी बात है ये, ये चार लाइन की चीज है ना, बवाल मचा सकता है पूरे देश में। इसमें क्या लिखा हुआ है कि सेंटर के पास पावर है यूएपीए के अंदर, और सेंटर को लगता है अगर कोई एक्स वाई जी एक्ट जो है वो अनलॉफुल नहीं है तो वो ऑफिशियल गजेट निकाल के डिक्लेयर कर सकता है। तो आपसे ये क्वेश्चन डायरेक्टली फ्रेम हो सकता है कि यूएपीए किसके अंदर आता है, सेंटर स्टेट। तो अब आधे ज्यादा लोग स्टेट मार के आओगे क्योंकि दिमाग में रहता है कि police is a subject of state, तो यहाँ पर चीजें मार के आ जाओगे आसानी से। बट ये याद रखना कि सेंटर डिक्लेयर करता है इस चीज को, और इस टाइप के क्वेश्चन ना आपको लीगल रीजनिंग में भी फ्रेम होते हैं, और जब लीगल रीजनिंग में फ्रेम होगा ना बहुत स्टैंडर्ड पेपर होगा वो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं प्रोविजंस, ये किस पे किस पे अप्लाई होता है, सिटीजन ऑफ इंडिया है या आउटसाइड इंडिया है, person in the service of government है वेयर दे मे बी और है नहीं है, पर्सन शिप पे है, एयरक्राफ्ट पे, ये बेसिकली ना आपको आईपीसी के अंदर आता है जिसे हम कहते हैं एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन, ठीक है, जो सेक्शन 3 और 4 जो है वो इससे डील करता है। सेक्शन 3 4 ऑफ आईपीसी 4 में आपको आईटी एक्ट के भी प्रोविजंस आ जाते हैं 4 क्लॉज 3 और 2 में, कि कोई भी पर्सन अगर इंडिया के बाहर है, वो कंप्यूटर जो इंडिया में है वहाँ पे क्राइम करता है तो उसको हम एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन के अंदर आईपीसी के अंदर ला सकते हैं, ठीक है। वही चीज़ ships aircraft registered in India wherever they may be, और ये इसमें आईटी एक्ट भी घुसा देना अगर बन हो तो, क्योंकि टेररिस्ट टेररिज्म है और साइबर टेररिज्म नाम की भी कोई चीज़ होती है। साइबर टेररिज्म अगर आईटी एक्ट से बात करो तो सेक्शन 43 जो है आईटी एक्ट का 2000 वो डील करता है what exactly the cyber terrorism is, ठीक है। तो ये प्लस इन्फॉर्मेशन था, इसको सर्च करना है अच्छे से, मजा आएगा। तो एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन भी क्लियर है यहाँ पे। अब आगे आते हैं यूएपीए अपग्रेडेड। अच्छा यूएपीए अपग्रेडेड फॉर्म है टाडा पोटा का। ये टाडा पोटा अगर जानना है तो कभी लालू यादव जी से मिलना, वो अच्छे से बताएँगे, ठीक है। वो इमरजेंसी के टाइम पे थे तो पता चलेगा अच्छे से। तो टाडा है terrorist and disruptive activities act जो कि 1995 में लैप्स कर दिया गया। POTA prevention of terrorist act 2004 जिसको लैप्स कर दिया गया। पोटा पास किया गया था 1967 में और अब है यूएपीए। 2019 में यूएपीए में बहुत मेजर अमेंडमेंट आया जिसको हम और लॉ जुडिशरी बहुत रिटायर्ड जजेस क्रिटिसाइज करते हैं विद टाइम टू टाइम।
इसमें कहा गया इंडिविजुअल टेररिज्म का कॉन्सेप्ट आया, individual terrorist on certain grounds provided in the act. इस एक्ट में कुछ ग्राउंड्स पे इंडिविजुअल को भी टेररिस्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। पहले ऐसा नहीं था, पहले ऑर्गेनाइजेशंस की बात होती थी, ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स की बात होती थी। अब आगे देखते हैं, earlier only organisations could be declared, और अब individual can also be declared as a terrorist. Not designated individual terrorist would given them an opportunity to circumvent the law and regroup under different name. मतलब एक बार जो हो गया सो हो गया, अगर आपको एक बार आतंकवादी डिक्लेयर कर दिया गया, कर दिया गया, आप दोबारा नाम चेंज करके नहीं कर सकते हो। और डायरेक्ट इस पे डीजी ऑफ एनआईए के पास पावर है कि वो सर्च, सीजर और अटैचमेंट कर सकती है उनकी प्रॉपर्टी पे। अर्लियर आपको स्टेट पुलिस से कंसेंट लेना पड़ता था, क्योंकि अब सेंटर के हाथ में ही आ गया तो स्टेट पुलिस वो है ना, संतुलन बिगड़ जाएगा, समाज में संतुलन मेंटेन होना चाहिए। बताइएगा किस मूवी का डायलॉग था ये, ये संतुलन जो है वो समाज में बना रहना चाहिए। आर्टिकल 15 अगर आप लोगों ने देखा होगा तो आपको पता होगा, आयुष्मान खुराना जिसमें आईपीएस का रोल प्ले कर रहे हैं संतुलन समाज में, तो काफ़ी अच्छी बात बताई गई थी उसमें भी, जो कि ग्रूसम थी। ठीक है, स्टेट पुलिस से पहले कंसेंट लेना होता था, अब नहीं होता है क्योंकि सेंटर के हाथ में आ गया। This will help human resource crunch in the in you. ठीक है, कंट्रोवर्शियल प्रोविजंस क्या क्या है इसके? सेक्शन 15 जो ये बोलता है encompassing practic, uh, practically ever type of violent conduct, political और नॉन पॉलिटिकल, सबको इसमें ऐड कर लिया इसने। 43 ए बोलता है search, seize and arrest anybody engaging in illegal activity without a warrant. ठीक है, बिना वारंट के धरपकड़ प्रतियोगिता हो सकती है, आपको उठा के ले जाया जा सकता है, सिंपल, बताने की भी जरूरत नहीं है कि इस ग्राउंड पर अरेस्ट किया। यानी कि direct and straight violation of article 22 which is a part and parcel of fundamental rights. Article 22 में पढ़े होंगे, आर्टिकल 22 जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, वो बताता है ना इस बारे में, ग्राउंड्स ऑफ अरेस्ट बताओ, 24 घंटे के अंदर मैजिस्ट्रेट के पास लेके जाओ, ये सब चीजें होती हैं। लेकिन वारंट ही नहीं देना था, काहे का ग्राउंड बताएँ तुम्हें भाई, तो हम मन किया हमारा अरेस्ट करने हम करेंगे, बाद में बताइए। इस पे ही मदन बी लोकुर साहब ने कहा कि ये गलत है, इस पे चेंज करो, ये ब्लैक है। अब आता है म्युनिसिपल बॉन्ड्स, ये दूसरा टॉपिक है हमारे पास, म्युनिसिपल बॉन्ड्स। तो FinanceMinister ने रिसेंटली म्युनिसिपल बॉन्ड्स इशू कराए हैं ये, तो म्युनिसिपल बॉन्ड से रिलेटेड प्रोविजंस देख लेते हैं क्या क्या है। म्युनिसिपल बॉन्ड्स, ये मुनी बॉन्ड्स भी कहते हैं, ये डेट इंस्ट्रूमेंट है issued by municipal corporation. Obviously municipal bond है तो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ही करेगा। ये economic development projects in the municipal level पे फाइनेंस करने में मदद करेगा। हिस्ट्री फर्स्ट 1997 बेंगलुरु में, ठीक है, चार प्रोजेक्ट्स चार साल था, और ये municipal bodies seventy fourth constitution amendment से ऐड किया गया था। ट्वेल्थ शेड्यूल है इसका, वो इलेवन ट्वेल्थ शेड्यूल पढ़ लेना, seventy third, seventy fourth, municipality and village panchayat. Tax exemption, municipal bonds are exempted from tax provided the buyer adheres to the rules laid by the municipal corporations. ये टैक्स से एग्जेम्प्टेड है, आसान सी भाषा है। What is a bond? Bond is a debt security, security भरी जाती है ना, बॉन्ड भर दो, कोर्ट में भी होता है।
नेक्स्ट है हमारे पास, uh, when you buy a bond you are lending the issuer which may be government, municipality और कॉर्पोरेशन। आप कोई बॉन्ड खरीद रहे हो, आप लेंड कर रहे हो कुछ उसको कि हाँ भाई ये लो बॉन्ड दे दो इसके बदले। In return the issuer promises to pay you a specific rate of interest during the life of the bond. मान लो मैंने पाँच साल का बॉन्ड लिया और मैंने कहा कि ये पेन ले जाओ, पाँच साल का बॉन्ड दे दो, इतना इतना पैसा देते रहना, ओके ठीक है दे देंगे। तो ये चीज़ है। Anguish in Andhra Pradesh over budget aid in Upper Bhadra project. Upper Bhadra project पे 5300 करोड़ का असिस्टेंट है कर्नाटका पे। वाटर है 29.9 टीएमसीएफटी और तुंग और भद्रा रिवर पे है ये चीज़। अपर भद्रा प्रोजेक्ट के बारे में जानते हैं, ये लिफ्ट इरिगेशन स्कीम है under the implementation of central regime of the Karnataka. Andhra Pradesh की कैपिटल बताना क्या है, चेंज हुआ है रिसेंटली, ठीक है। Central government gave national project status to the Upper Bhadra in 2022। Tungabhadra river पे है ये अपर भद्रा जिसको बोलते हैं हम लोग। It is a sacred river in South India that flows through the state of Karnataka, Andhra and Telangana. तो तीन स्टेट से निकलती है, कर्नाटका, आंध्रा और तेलंगाना। एंशिएंट नेम इसका पंपा है। It is formed by the confluence of Tunga और भद्रा से बनता है, तो तुंगभद्रा, ठीक है। और both Tunga and Bhadra rivers are originated in the eastern slopes of the Western Ghat. देखो इस तरीके से ये जो वेस्टर्न घाट है ना, इसके ईस्टर्न स्लोप्स है। Tungabhadra river flows in east, joins Krishna river and drains into the Bay of Bengal. यार ऑब्वियस है ना, इधर फ्लो करेगी तो बे ऑफ बंगाल ही जाएगी ना, इधर थोड़ी नहीं जाएगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Sangameshwara temple is located in the confluence of Tungabhadra and Krishna. Historic city Hampi है यहाँ पर। मेजर ट्रिब्यूटरीज तुंग, ये आप छोड़ सकते हो, मेजर ट्रिब्यूटरीज कंप्लीटली ओके, ज्यादा हो जाएगा ना। हमने पहले बजट पार्ट कवर कर लिया, so we will be skipping this topic, ठीक है। पहले हम लोगों ने कवर, और ये आपको ट्रिम करके भी वीडियो मिल जाएगी अलग से, अगर ज़्यादा लंबा लग रहा हो तो। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ये चंदन की लकड़ी वाला साइट्स डेटाबेस जो बता रहा है कि चाइना में 54% के आसपास ये स्मगलिंग हुई है, ठीक है। तो इसको देखते हैं, इसमें पुष्पा भाई का नाम याद करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। और वो तो झुका नहीं, ठीक है, वो अलग बात है, झुकेगा नहीं साला, लेकिन यहाँ पर झुकना पड़ेगा, यहाँ पर सरकार है, ये मूवी नहीं चल रही है तीन घंटे की, ये लंबा है। साइट्स क्या होता है, शॉर्टर नेम है for the convention on international trade in endangered species wild fauna and flora. याद रखना एनिमल और फ्लोरा दोनों के लिए, इसे हम वॉशिंगटन कन्वेंशन भी बोलते हैं। ये एक मल्टीलैटरल ट्रीटी है, मतलब बहुत सारी कंट्रीज जब ट्रीटी करते हैं उसे मल्टीलैटरल ट्रीटी कहते हैं। वॉशिंगटन कन्वेंशन भी इसका नाम है। Convention on international trade in endangered species CITES तो ड्राफ्ट किया गया था 1963 में और फोर्स में आया था 1975 में 1 जुलाई को। इसके करंटली 184 पार्टीज हैं और ये एडमिनिस्टर होता है यूएनईपी के थ्रू, जो और इसका लोकेटेड है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। साइट्स ट्रेड डेटाबेस देखा जाए तो इसमें डेटाबेस में ये देख लो, बस चाइना, हांगकांग, सिंगापुर में सबसे ज़्यादा देखा गया है साइट्स के हिसाब से। रेड सैंडर्स क्या होता है? रेड सैंडर या रेड सैंडलवुड, लाल चंदन की लकड़ी, is an endemic tree species with distributed restricted to the Eastern Ghats of India. India की ईस्टर्न घाट में, वेस्टर्न में भी नहीं, ईस्टर्न घाट में, मतलब इस रीजन में। अगर आप यहाँ देखो तो इस रीजन में आपको मिलेगा, ठीक है, रेड सैंडलवुड। और ये आंध्र प्रदेश में फेमस है, अभी तो पुष्पा भाव झुके नहीं, उनको पता था भाई एक ही जगह है जहाँ ये मिलती है और प्राइस तो लेना पड़ेगा अच्छा, अभी तो बोलते पाँच मिनट पहले किया होता तो जिंदा बचता। चलिए, 10 to 15 meters is reported to one of India's most exploited tree species है इंडिया में, क्योंकि इस पर कंट्रोल एंड मैनेजमेंट अच्छा नहीं है, करप्शन है यहाँ पर बहुत ज़्यादा। वो मूवी देख लो, समझ में आ जाएगी कैसे करप्शन है। Now what not to be missed में government can seek rethink on collegium. Collegium पे वीडियो है, प्लीज देख लेना, 20 मिनट की भी नहीं है ठीक से वो वीडियो। कोलेजियम और एनजैक सभी चीजें क्लियर हो जाएंगी। डेली कोलेजियम न्यूज में रहता है, it is not possible to discuss it on the daily basis, तो एक पूरा टॉपिक ही डिक्लेयर्ड है, तो वहां से पढ़ लेना इसको। Cut in MNREGA's MG NREGA outlay in the out concern of the Somanathan, तो इसको हम लोगों ने पहले भी पढ़ा था, एमजी नरेगा से रिलेटेड बातें, दो तीन दिन पहले की वीडियो है, वहां से देख लेना, चीजें क्लियर हो जाएंगी। नाउ द क्वेश्चंस, ये नमस्ते प्रणाम जो स्कीम है देखना। Yangon and Mandalay are the cities of which Asian countries in tourism sector, ये अभी अभी जस्ट पढ़ा है इसको, ठीक है। GI status. Now you can follow us on the these channels to get more access to the daily current affairs and related aspects. Thank you, that's all from my side.